हमारे साथ ईडी ऑफिस के बाहर दिल्ली से मौजूद है, उनका मैं रुख कर लेती हूं। लेकिन उससे पहले तस्वीरें जो बापू वाटिका रांची से live तस्वीरें निकलकर सामने आ रही हैं वो भी जरा दर्शकों को हम दिखा देते हैं। और इसमें अगर कुछ गौर करने की बात है तो वो hemant soren की बॉडी लैंग्वेज है, उनका पोस्चर है, क्योंकि ऐसे वक्त में जब चारों तरफ से खबर सामने आ रही है कि उन पर गिरफ्तारी की तलवार है, उनके राजनीतिक भविष्य में खास तौर पर सरकार वो चला रहे हैं, उस पर यहाँ पर संकट हो सकता है। लेकिन इन सबके बीच में आप देखिए कि अब जानकारी अंदर खाने यही है कि कल वो क्या ईडी का सामना करते हैं। लेकिन इन सबके बीच में आपको ये भी बता दें कि तेजस्वी यादव से भी लगातार पूछताछ हो रही है और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ चंद्रमोहन live मौजूद है, उनका रुख कर लेते हैं। चंद्रमोहन, यहाँ तो तस्वीरें हम देख रहे हैं, बॉडी लैंग्वेज तो बहुत बढ़िया दिखाई दे रही है, तेजस्वी यादव को लेकर क्या खबर है, पूछताछ अभी भी चल रही है?
बिल्कुल, देखिए साढ़े चार घंटे से ज़्यादा का वक्त हो गया है और ये सामने ईडी का दफ्तर है जहां पर दूसरे फ्लोर पर तेजस्वी यादव से पूछताछ चल रही है। दिल्ली के अधिकारी पहुंचे हैं, पटना के जो ईडी के अधिकारी हैं वो लगातार पूछताछ कर रहे हैं। तो वहीं बिल्कुल ईडी दफ्तर के ठीक सामने एक मंदिर है, दादी जी सेवा समिति। तस्वीरों में आप साफ तौर पर देख सकते हैं बीजे जो भी आरजेडी के विधायक हैं, सांसद हैं और परिवार के लोग हैं वो यहाँ पर इस कैंपस में बैठे हुए हैं। तमाम लोग तस्वीरों में आप साफ तौर पर देख सकते हैं और सुबह से ही यह हुजूम यहाँ पर देखने को मिल रहा है। जैसे ही यह बात सामने आई कि तेजस्वी यादव ईडी दफ्तर पहुंच सकते हैं, पूछताछ के लिए उनको ईडी ने बुलाया है, उसके बाद से ही यहाँ पर जो पार्टी के कार्यकर्ता हैं उनके आने का सिलसिला शुरू हो गया और तमाम जो विधायक हैं और सांसद हैं वो यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। तस्वीरों में आप साफ तौर पर देख सकते हैं मीसा भारती जो लालू यादव की बड़ी बेटी हैं, कल भी जब लालू यादव यहाँ पर पहुंचे थे उस समय ही मीसा भारती साथ में पहुंची थी और जब तक लालू यादव ईडी की पूछताछ से फ्री नहीं हुए, निकले नहीं, तब तक यहीं पर मीसा भारती बैठी रहीं। और अब से थोड़ी देर पहले तेज प्रताप यादव यहाँ पर पहुँचे थे तो मनोज झा उनके ठीक बगल में बैठे हुए हैं और मीसा भारती के दाहिने तरफ सुनील सिंह जो एम एल सी हैं वो बैठे हुए हैं और जो तमाम पार्टी के विधायक हैं, एम एल सी हैं, वो इसी कैंपस में बैठकर इंतजार कर रहे हैं कि कब तेजस्वी यादव अंदर से निकलेंगे और फिर यहाँ से ये सभी लोग साथ जाएंगे। तेजस्वी यादव के ऊपर जमीन देकर नौकरी देने का आरोप है और उसी मामले में लालू यादव जब रेल मंत्री थे तब यह आरोप लगा कि पद का दुरुपयोग करते हुए लालू यादव ने कई लोगों को नौकरी दी और उनके परिवार के लोगों से उन्होंने जमीन लिखा ली और उसी मामले के जांच में यह बातें सामने आई है जिसमें खुद लालू यादव, तेजस्वी यादव, मीसा भारती, हेमा यादव और हृदयानंद हृदयानंद चौधरी के साथ साथ जब कात्याल की गिरफ्तारी हुई उसके बाद यह मामला खुलकर सामने आया कि तेजस्वी यादव के नाम पर एक ऐसे कंपनी का डायरेक्टर बना दिया गया तेजस्वी यादव को, जिनमें पहले से कई लोगों से ज़मीन ली गई थी, कई मकान लिए गए थे और उसके बाद जैसे ही तेजस्वी यादव को उस कंपनी में डायरेक्टर बनाया गया, जो पहले से उस कंपनी में डायरेक्टर मौजूद थे उन्होंने इस्तीफा दे दिया। तो ये पूरा जो कंपनी था वो तेजस्वी यादव के नाम से ट्रांसफ़र हो गया, जिसमें पटना में ज़मीन था, दिल्ली में ज़मीन था और इसके अलावा कई जगहों पर ज़मीन था।
ठीक है ठीक है, मैं आपके पास आती हूँ चंद्रमोहन, jharkhand भी चलेंगे, रांची भी चलेंगे, वहां से भी जो तस्वीरें आ रही है बेहद खास तस्वीर है।
तो लालू यादव के ऊपर।
हालांकि भले मुस्कुराने की कोशिश हो hemant soren की, ये सबको मालूम है कि वहां सब कुछ ठीक नहीं है। मैं शंकर आनंद का रुख करती हूँ। शंकर आनंद, साल दो हज़ार दो का मैं यहाँ अपने दर्शकों के सामने जिक्र करते हुए सवाल आपसे पूछूंगी। शिबू सोरेन को भी यही दिन देखने पड़े थे, उनको भी राज्यसभा सदस्यता पे भी खतरा था। आज उनके बेटे hemant soren के ऊपर भी यही खतरा है कि शायद वो सीएम ना रहे और इसके लिए पूरी कोशिश। लेकिन ईडी सोर्सेज इस वक्त क्या कह रहे हैं, क्या वाकई वो रांची में जाकर कल पूछताछ करने वाले हैं?
अभी एक हमारे सूत्र अधिकारी से मेरी बातचीत हो रही थी और यही इन्हीं तस्वीरों के बारे में भी जिक्र हो रहा था, तो उन्होंने एक शायराना अंदाज में कहा कि दिल तो रोता रहे पर आंख से आंसू ना गिरे। यह अंदाज उस तस्वीर को लेकर बताया गया कि अभी जिस तरह से मुख्यमंत्री hemant soren के खिलाफ जिस तरह से शिकंजा कसने की एक तैयारी चल रही है, जिस तरह से पूछताछ करने की कोशिश की जा रही है, तो कहीं न कहीं एक एक इशारा जो है वो साफ है कि आने वाले दिनों में उनकी मुश्किलें बढ़ सकती हैं। हालांकि कल का वक्त जो पहले से ही मुकर्रर है पूछताछ के लिए, अब देखना लाजमी होगा कि कल क्या पूछताछ की प्रक्रिया में hemant soren शामिल होते हैं या नहीं। और निश्चित तौर पर देखिए, जितना आ, आ, पिछले तीन दिनों के अंदर में जिस तरह से राजनीतिक सरगर्मियों से लेकर जांच एजेंसी की जो सरगर्मियां जिस तरह से बढ़ी हैं, कई मायनों में मायने आ, ये मामला जो है महत्वपूर्ण हो सकता है। और ख़ास तौर पर इस मामले को देखा जाए तो जिस तरह से मुख्यमंत्री के कार में तकरीबन छत्तीस लाख रुपया नगद बरामद हुआ है और इसके साथ ही काफ़ी महत्वपूर्ण दस्तावेज बरामद हुए हैं, तो वो जो दस्तावेज हैं उसके बारे में जल्दी एजेंसी के द्वारा औपचारिक तौर पर पुष्टि की जाएगी कि किस तरह के दस्तावेज बरामद हुए हैं। हालांकि जिस कार में आ, वो पैसे बरामद हुए हैं, जिस कार को बरामद जब्त किया गया है जांच एजेंसी के द्वारा, उसके बारे में पता चला है कि उस कार को भी कैश में खरीदा गया था। किसी भगवान दास नाम के एक शख्स है और उनके नाम से वो कार रजिस्टर्ड है, Bhagwan Das private holding private limited नाम की कंपनी के नाम से। तो अब यहाँ पर जांच का दायरा अब आगे बढ़ता हुआ कि ये भगवान दास हैं कौन, जिनके नाम से वो कार थी, क्या उसके कार में पैसा कैसे आया, उस कार को मुख्यमंत्री hemant soren कब से यूज़ कर रहे हैं और उनके दिल्ली वाले आवास पर कैसे वहाँ पे मौजूद था।
तो इस तरह के कई सवाल हैं। तो एक मामला खत्म नहीं हुआ, दूसरा मामला सामने आ जा रहा है। जिस तरह से लैंड डील का मामला की अगर बात करें तो लैंड डील का मामला अभी उस मामले में पूछताछ होना बाकी है। इस मामले में अब तक कई लोगों से पूछताछ हुई है और ख़ास तौर पर पिछले कुछ दिनों पहले जिस तरह से कुछ अन्य आरोपियों की गिरफ्तारी हुई थी जिसका संबंध सीधे तौर पर मुख्यमंत्री आवास के आसपास में रहने वाले कई लोगों के साथ में था, तो क्या मुख्यमंत्री के साथ में सीधे तौर पर वो आरोपी जुड़े हुए थे या नहीं, तो यही तमाम सवालों की जो फहरिस्त है वो तैयार हो रही है। एक और महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहूँगा, इस वक्त में जिस जो पूछताछ करने वाली जो टीम है उसके मुख्य आयु जो हैं वो अभी ईडी मुख्यालय में ही हैं। तो अभी वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बैठकर चर्चा कर रहे हैं कि कल किस तरह के सवाल जवाब पूछे जाएंगे। सवालों की जो फहरिस्त है वो इसी ईडी मुख्यालय में तैयार हो रही है और आज देर रात में या कल सुबह सुबह जांच अधिकारी वो रांची पहुंचेंगे और उसके बाद तमाम जो पूछताछ की औपचारिकताएं हैं उसको पूरा करेंगे। तो एक तरह से कहा जा सकता है यह मामला बेहद महत्वपूर्ण है जांच एजेंसी के मायने से भी, और दूसरी तरफ देखा जाए।
ठीक है, मैं आपका रुख करूंगी। दो तस्वीरें इस वक्त हम अपने दर्शकों को दिखाएंगे जहां गठबंधन दल की बैठक हुई और इस बैठक में जो सबसे खास पहलू है जिसका जिक्र आप दर्शकों के सामने मैं बार बार कर रही हूं कि कल्पना सोरेन पहली दफा सीएम हाउस में दिखी है। इससे पहले वो हमेशा दिखती रही है सार्वजनिक मंच से या सरकारी कार्यक्रम से, लेकिन ये पहली दफा हुआ है। दिवाकर, मैं इन्हीं तस्वीरों पर फोकस करूंगी क्योंकि जो इस वक्त हमारे दर्शक जुड़े हैं उन्हें जानना यह है कि jharkhand में आखिर चल क्या रहा है। इस बीच खबरें ये भी jharkhand से मिलने लगी थी कि शिबू सोरेन के पास जाने वाले हैं, यानी गुरुजी के पास जाने वाले हैं hemant soren. क्या ऐसी खबरें मिल गई? और क्या कल्पना सोरेन जो सीएम पद को लेकर सारा पैमाना है उसमें फिट बैठती है? क्योंकि jharkhand के पहले मुख्यमंत्री बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने संकेत साफ दे दिया है, अगर ये हुआ हम होने नहीं देंगे।
देखिए, jharkhand में तो अब तक एक ही मुख्यमंत्री ने अपना कार्यकाल पूरा किया है, वो रहे रघुवर दास। उन्होंने पाँच साल का कार्यकाल पूरा किया। jharkhand का जब से गठन हुआ है दो हज़ार से, तब से जो है किसी भी मुख्यमंत्री ने रघुवर दास को छोड़कर किसी भी मुख्यमंत्री ने अपने पाँच साल का कार्यकाल पूरा नहीं किया है। और अभी जो हालात बनते जा रहे हैं उसमें ये एक बार फिर उसी तरफ इशारा कर रहे हैं कि क्या hemant soren अपने पाँच साल का कार्यकाल पूरा कर पाएंगे, क्योंकि अभी फिलहाल उनतीस दिसंबर को, पिछले उनतीस दिसंबर को ही चार साल पूरे हुए हैं।